अस्सलामुअलैकुम। PIBTL के बारे में बात करेंगे। ये इसका चार्ट प्राइस आ रहा है जिसमें आईपीओ से लेके 2022 तक कि जो भी अपडेट्स हैं वो हम आपको बताएंगे। दिसंबर चौबीस दो हज़ार तेरह को आईपीओ लॉन्च हुआ था इसका, और ग़ालिबन सोलह रुपये के आसपास आईपीओ था, जो कि अगले कुछ ही महीनों में बढ़ते बढ़ते छः माह के अंदर अंदर एक सौ बयालीस रुपये क्रॉस कर गया। ये आप चार्ट भी देख सकते हैं, शुरू शुरू में आईपीओ के बाद फ़ौरन ही स्टॉक तेज़ी की तरफ बढ़ना शुरू हुआ और 150 से थोड़ा नीचे यानी एक सौ बैतालीस रुपये इसका हाई रेट जो था वो पहुंच गया था। लेकिन फिर जैसा कि अक्सर होता रहता है स्टॉक मार्केट में, इस तरह के जो स्टॉक है बहुत ज़्यादा जो तेज़ी से अप हो जाता है उसी तरह गुब्बारे की तरह फट जाता है और वापस तेज़ी की तरफ भी अपना मंदी की तरफ भी मूव हो जाता है। इसी के साथ भी वही हुआ। अब सीधी लाइन में नीचे गिरता हुआ देख सकते हैं, यानी जहाँ से चला था वहीं पे आ पहुँचा। एक सौ बैतालीस पे से नीचे गिरा है फ़ौरन ही सीधी लाइन में और दोबारा से सोलह से सत्रह रुपये में ट्रेड करने लगा। उसके बाद इन आठ से दस सालों में बेतहाशा इसमें अप्स एंड डाउन आते रहे हैं। 2017 में जब मार्केट चौवन हज़ार की बुलंद तरीन सतह पे पहुंची हुई थी तो ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था सोलह से सत्रह रुपये के दरमियान, मगर उसके बाद लगातार अगले चार साल पाँच साल तक डाउन ही होता जा रहा है, मुसलसल डाउन होता जा रहा है। इस वक्त ट्रेड कर रहा है छः रुपये के आसपास, यानी फ्लोर लेवल पे आया हुआ है। ये इंतहाई मुनासिब चांस है ख़रीदने का। और एक बहुत बात बता दूं, इसमें शॉर्ट टर्म के लिए तेज़ी भी मुतवक्के है आने वाले कुछ दिनों में या कुछ महीनों में। शॉर्ट टर्म में तेज़ी ऐसा समझें कि छः रुपये पे आया हुआ है ना, अगर यहाँ से भी तेज़ी स्टार्ट हो जाए तो दस रुपये तक लाजमी जाएगा, क्योंकि पिछले एक साल से इसको मुसलसल वॉच कर रहा हूँ। ये बारह से गिरते गिरते अब छः पे आ पहुँचा है। ज़्यादा से ज़्यादा और गिरावट आ भी गई तो इसमें एक रुपये की और गिरावट बाकी है, पाँच रुपये तक आ सकता है। पाँच के बाद भी शॉर्ट टर्म के लिए तेज़ी ज़रूर पकड़ेगा, तो थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। शॉर्ट टर्म की तेज़ी से भी फ़ायदा उठाना है आप लोगों ने। और अगर लंबे अरसे के लिए काम करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं, तो ये छः रुपये से ऊपर उठ के आहिस्ता आहिस्ता सोलह से सत्रह रुपये तक भी जा सकता है। मतलब दोबारा चलें एक सौ चालीस पे ना भी जाए, जैसा कि शुरू में मैं आपको बता चुका हूँ। सोलह से सत्रह जो है इसका एवरेज रेट है। अपने ये एवरेज रेट पे भी चला जाए तो आप इसमें अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। यानी छः रुपये वाला स्टॉक अगर सोलह पे भी जाता है और ये एक सौ पैंतालीस रुपये पे गिर के आया हुआ है तो इस वक्त बहुत ही अच्छा चांस है, मुनासिब चांस है, आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस रेट पे शायद फिर दोबारा आपको ना मिले। मार्केटों में गिरावटों का सिलसिला जारी है, इसलिए मैंने पहले भी बता दिया है कि इसमें भी अभी थोड़ी सी और भी गिरावट आ सकती है, एक रुपये तक की और गिरावट मुतवक्के है। लेकिन साथ साथ बहुत बड़ी जो तेज़ी है वो इस स्टॉक में छुपी हुई है, बहुत बड़े साइज़ की तेज़ी, बस आपको टिक के बैठना पड़ेगा। अब जैसे ए जी एल के बारे में मैंने बताया था कि शॉर्ट टर्म के लिए एक बहुत बड़ी तेज़ी छुपी हुई है, चार रुपये पे आया हुआ है ए जी एल और चार वाला सात पे जाएगा। मेरी अक्सर वीडियो में आप देख सकते हैं ए जी एल के बारे में, और वही हुआ, सात पे नहीं गया लेकिन छः इशारिया सत्तर पे आया, यानी चार रुपये वाला स्टॉक छः इशारिया सत्तर रुपये पे पहुँच के फिर से अब छः रुपये पे ट्रेड कर रहा है। इसी तरह P I B T L के बारे में जो बताया है ये आपने ध्यान से सुनना है, और अगर कोई इसके बारे में एक दो और वीडियो पड़ी होगी मेरी प्ले लिस्ट में जाएंगे तो वो भी आपने ज़रूर देखनी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।